हे गाइस देखो, आपको मैं आपको बता दूँ कि अमेरिका सबसे पहले नंबर पे रहता है, उसके बाद आता है चाइना दूसरे नंबर पे, जापान, हांगकांग आपको देखने को मिल जाएगा, आता है यूके, फिर आता है इंडिया, हमारा देश भारत। तो यहाँ पर होता क्या है कि भाई ये बहुत समझदार है, ये कभी पीछे जाना ही नहीं चाहेगा, कभी भी पीछे नहीं जाना चाहता, चाहे कुछ भी हो जाए। भाई देख लो ये कितना आगे है, पहले बहुत आगे है, 42.64 मतलब बहुत आगे है, और हम देखिए कितना पीछे हैं अमेरिका से। तो मैं आपको बता दूं कि अमेरिका कभी नहीं चाहेगा, कभी नहीं चाहेगा कि भाई वो मतलब थोड़ा भी पीछे हो, क्योंकि चाइना, मैं आपको बता दूं, चाइना जो है अमेरिका को पछाड़ने के लिए सामने खड़ा है। मानता हूं कि अमेरिका उसके सामने बहुत बड़ा, लेकिन फिर भी चाइना बोलता है कि भाई हम भी तुमसे ज़्यादा दूर ना है भाई, तुम्हारे पड़ोस में बगल में खड़े हैं और तुमसे ज़्यादा स्पीड से हम आगे जा रहे हैं, आज नहीं तो कल तुमको पछाड़ देंगे, देख लो। तो चाइना और अमेरिका में काफ़ी ज़्यादा मैं आपको बोलूँगा कि मतलब ये भी चलता है, कुछ मतलब माहौल ठीक नहीं है, चाहे ट्रेड हो, इकोनॉमिकल हो, चाहे कुछ भी हो, डिफेंस से रिलेटेड हो। तो भाई मैं आपको बता दूं कि बाज़ार तो गिरा हुआ है, हमारे इंडिया में भी बहुत सारे लोग देख रहे हैं कि बाज़ार गिरा हुआ गिरा हुआ, लेकिन एक्चुअल में क्या हो रहा है वो आप ध्यान से देखो अमेरिका में। तो आज के डेट में भी अगर देखिएगा डाउजो जब ओपन हुआ है तो देखिए ओपन कहाँ से हुआ, यहाँ से ओपन, दर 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 भागना स्टार्ट कर दिया और एक अपने एक नए हाई बनाया है। आप देखिए एक नया हाई बनाया है। अब रात भर में क्या होता है, रात भर में आपको, आप सुबह में देखिएगा, देखिए रात भर जगने की ज़रूरत नहीं है, आप सुबह में Market देख सकते हैं। तो आप सोच सकते हो कि अमेरिका कितनी बड़ी इकनॉमी है, अगर यहाँ पर कुछ भी होता है तो इंडिया के इंडियन इकोनॉमिक Market पे ज़रूर फ़र्क पड़ता है। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि आ, इंडिया अमेरिका को फॉलो करता है, अमेरिका इंडिया को फॉलो करता है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये सारी चीज़ें ओके है, लेकिन हमें देखना चाहिए कि आ, किसका स्टेप किधर है, कौन कैसा मतलब सिचुएशन में कैसे अपने आप को हैंडल कर रहा है। अभी देखिए आप पिछले छः महीने का डेटा, तो धीरे धीरे ये अपने आप को रिकवर कर रहा है, और ध्यान से देखिएगा तो पता ही नहीं चला कि इतना गिरावट है, क्योंकि इतना गिरावट तो भाई आराम से हर जगह यहाँ पर भी देखने को मिला है, यहाँ पर भी देखने को मिला है। टेस्ला जैसे स्टॉक, भाई टेस्ला जैसे स्टॉक देखिएगा तो कितना फिफ्टी सिक्सटी परसेंट गिरा हुआ था। मैं देखिए आपको दिखाता हूँ, ये है हाई और ये है लो, forty eight percent, fifty percent गिरा हुआ था, और आज देखिए नीचे से ये कितना रिकवर हो चुका है, तो भाई फोर्टी फाइव परसेंट रिकवर हो चुका है। मतलब जितना गिरा था स्टॉक उतना रिकवर हो गया नीचे से। मतलब अगर ये स्टॉक फिफ्टी परसेंट गिरा है, अगर इसको रिकवर होना है तो हंड्रेड परसेंट चाहिए होगा। और देख लीजिए कोई दिख के बोल नहीं सकता आजकल के डेट में कि ये स्टॉक गिरा हुआ। देख लीजिए कितना स्पीड से ये रिकवरी ले रहा है। उसकी बात तो छोड़िए, आज के डेट में देखिए कितना तेज भागा, छः परसेंट ऑल टाइम हाई। भाई मैं आपको बोल रहा हूँ बहुत अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली है बाजार में, लेकिन कुछ लोग इग्नोर कर रहे हैं या कुछ लोग समझ नहीं पा रहे हैं बस। अमेजोन ये भी बहुत पीट चुका था, ये भी फिफ्टी परसेंट पीटा हुआ स्टॉक था। अभी देख लीजिए किस कदर ये रिकवर हुआ। देखिए यहाँ टॉप से लेते हैं, ये है टॉप, ये देख सकते हैं up to down forty three percent गिर चुका था स्टॉक। नीचे से देखिए तो ये स्टॉक भी थर्टी फाइव परसेंट रिकवर हो चुका है। मतलब यहाँ से अगर हम देखते हैं ध्यान से स्टॉक को तो भाई ये आधा स्टॉक जो है रिकवर हो चुका, आधा बचा हुआ ये जो गैप है ना इसको भी फिल कर देगा। अगर ये हफ्ते मतलब मान लेते हैं कि एक महीने भी बाजार सही से चल गया ना तो ये रिकवर कर देगा अपने आप को। बहुत सारे लोग पूछते हैं सर विप्रो रिकवर नहीं हुआ अभी तक, बहुत पहले ख़रीद के बैठा हुआ हूँ, अभी चालीस का चालीस परसेंट टूटा हुआ ही है, क्या करें। तो मैं आपको बोलूँगा देखिए टेंशन ना लीजिए, जितना गिरना था उतना स्टॉक गिर चुका है, अब नहीं गिरने वाला, अब गिरने वाला नहीं है, कम से कम गिरना तो बंद हो गया है कि नहीं है। अब ये अपने लेवल के आजू बाजू आ चुका है, यहाँ से स्टॉक भागेगा ना कि गिरेगा। देख लीजिए इतना लंबा कंसोलिडेशन, देख लीजिए यहाँ से लेकर यहाँ तक कंसोलिडेशन, उसके बाद देखिए स्टॉक किस कदर भागा है। अब ये थोड़ा सा बचा हुआ है, यहाँ स्टॉक गिरने वाला है नहीं, क्योंकि भाई पिछले छः महीने में साल भर में कंपनी ने कमाया भी तो है और इन्फ्लेशन भी तो है, तो उसके डेटा के हिसाब से ये भी कवर हो गया यहाँ पर। अब ये स्टॉक यहाँ से गिरने नहीं वाला, क्योंकि आप देख लीजिए लंबा कंसोलिडेशन के बाद अब स्टॉक जो है चलेगा, लेकिन ये बोलना मुश्किल है कब चलेगा, इस क्वार्टर में चलेगा, अगले क्वार्टर में चलेगा। जब आईटी इंडेक्स चलेगा, एक्सेंचर का रिजल्ट आप देखिएगा, फोकस कीजिएगा, उसका पहले भी रिजल्ट अच्छा रहा, अभी भी रिजल्ट अच्छा रहा है, लेकिन फिर भी एक्सेंचर का रिजल्ट दिखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है उसके साथ साथ, क्योंकि वो एटीन थाउजेंड करोड़, नाइनटीन थाउजेंड करोड़ की मार्केट कैप की कंपनी है, वर्ल्ड की सबसे बड़ी कंपनी है। और साथ में मैं आपको बता दूँ टीसीएस, जब ये दोनों कंपनी अपना रिजल्ट बहुत पॉजिटिव ला देंगे ना, फिर देखिएगा आईटी इंडेक्स बहुत तेज़ भागेगा और विप्रो जैसे स्टॉक्स भी बहुत तेज़ भागना शुरू करेंगे। फिर बर्जर पेंट हो गया, ये सारे स्टॉक्स बहुत ज़्यादा गिरे हुए हैं। अब बर्जर पेंट तो बोल भी रहा है, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा तो ये ध्यान से देखिए तो बर्जर पेंट बोल रहा है भाई मैं रिकवर लेने वाला हूँ, क्या आप तैयार हो? आप तैयार हो? मैं तैयार हूँ, लेकिन क्या आप तैयार हो? बर्जर पेंट खुद ही बोल रहा है। अब जितने लोग समझ जाएंगे इशारे को, अब देखो कंपनी आपको फ़ोन नहीं, आपका नंबर डायल करेगी, कॉल करेगी कि हाँ भाई साहब आपने खरीद लिया कि नहीं खरीदा, मैं तो तैयार हूँ। तो ऐसा कंपनी नंबर डायल करके आपको नहीं बोलेंगे, ठीक है। तो आपको तैयार रहना पड़ेगा, इशारा समझना चाहिए। सिक्स सेवेंटी थ्री रुपीज़ भी एक बहुत अच्छा अट्रैक्टिव प्राइस है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ये बड़ी बड़ी कंपनी है भाई, सिक्सटी फाइव थाउजेंड करोड़ की कंपनी है। मैं बड़ी बड़ी कंपनी के ऊपर नहीं बताता, लेकिन क्या है बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं, फिर भी मैं आपको इस वजह से बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि ये जो गिरावट है हम उसका बेनिफिट उठा सकते हैं। कुछ लोग पूछ रहे हैं सर लक्ष्मी ऑर्गेनिक अभी तक नहीं चला, कब चलेगा, चलेगा भी या नहीं चलेगा? देखिए ऐसा मत सोचिए प्लीज़, चलेगा, बिल्कुल चलेगा। क्यों नहीं चलेगा सो बताइए आप, क्यों नहीं चलेगा? ये सब चलेंगे, आज नहीं चलेंगे लेकिन कल चलेंगे, लेकिन चलेंगे ज़रूर। देखिए मैं आपको बता दूं, जब विप्रो ही नहीं चला, इन्फोसिस ही नहीं चला, टीसीएस ही नहीं चला। अभी देखो मैं ना आ, एक किसी से बात कर रहा था, ठीक है, नाम नंबर की बात छोड़िए, मैं क्या बात कर रहा था वो डायरेक्ट बताता हूँ। उन भाई साहब के स्टॉक में, सॉरी उन भाई साहब के पोर्टफोलियो में टोटल मैं आपको बता दूं कि सोलह स्टॉक थे या ऐसे कुछ थे, या बारह थे, आप बारह मान लीजिए, कोई भी हम, हमें तो एग्जांपल देना है, ठीक है, और रियल है, रियल इंसिडेंट हुआ है। तो उनके पोर्टफोलियो में टोटल बारह स्टॉक थे और बारह में से आठ उन्होंने केवल लार्ज कैप खरीद रखा था, बड़ी बड़ी कंपनियों को, बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, तो शायद चार से छः साल हो गया चार से छः साल हो गया। उन्होंने पैसा जो लगाया था वो मैं आपको बता दूं कि दो लाख दस हज़ार या दो लाख अठारह हज़ार लगाया था उन्होंने, दो लाख अठारह हज़ार। और आज की डेट में उसका वैल्यू कितना है आपको पता है? आप मतलब क्या ही बताऊं आपको, आप सुनोगे ना तो आप, आपको भी लगेगा। बस दो लाख सत्ताईस हज़ार, केवल दो लाख सत्ताईस हज़ार है उसका वैल्यू। चार से छः साल वेट करने के बाद और अब जाके उनको समझ में आया है कि भाई लार्ज कैप कंपनी वो बॉन्ड पेपर पे आपको लिख के दे देंगे कि लार्ज कैप कंपनी आपको नुकसान नहीं देगी, लेकिन लार्ज कैप कंपनी आपको प्रॉफिट भी नहीं देगी। याद रखिएगा, यही प्रॉब्लम होता है। तो इसी के कारण क्या होता है कि कुछ लोगों को तब समझ में आता है जब उनकी बाल पक जाती हैं। बाल पक जाने का मतलब ये मत समझिए, बच्चों लोग के भी कभी-कभी कुछ प्रॉब्लम हो जाते हैं, तो मेरा भाव ये है कि उम्र बीत जाने के बाद लोगों को समझ में आता है। तो भाई दुनिया में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है, जो मतलब क्या बोलते हैं, पैसे से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्या है, टाइम। इस टाइम को जिसने इस्तेमाल कर लिया ना, बस समझ लो कि ऊपर वाला क्या बहुत ज़्यादा ध्यान है आपके ऊपर। तो ये कंपनी तो केवल आठ हज़ार करोड़ की है। आने वाले दिनों में ये झट से अगर दस गुना भी पैसा कर देगी ना तो कोई कुछ ना बोलने वाला। कम पी रेशियो तो देख लीजिए केवल थर्टी फोर है, अट्रैक्टिव प्राइस है। प्रॉब्लम यही है कि मार्केट को चलने दीजिए। एटीन थाउजेंड जैसे ये क्रॉस करेगा ना सारे स्टॉक दौड़ना शुरू करेंगे, और ट्वेंटी थाउजेंड जैसे बाजार गया ना सारे स्टॉक हाई लगाना स्टार्ट कर देंगे। टेक वाले स्टॉक, स्टॉक भी चलेंगे, केमिकल वाले स्टॉक भी चलेंगे, गिरने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए मैं क्या बोलूँगा, मैं तो बहुत छोटा हूँ इन लोगों के सामने। जो बहुत बड़े बड़े एनालिस्ट हैं ना उन्होंने ही ट्वेंटी फोर हंड्रेड का टारगेट दे रखा है। तो फिर मैं यहाँ पर मेरा बोलने और ना बोलने का बात एक ही है, जो बड़े एनालिस्ट बोल रखे हैं तो उनकी बात ही अलग है, मैं तो उनके सामने एक चींटी भी नहीं हूँ। तो टारगेट भी दिया गया है, कंपनी परफॉर्म भी अच्छा कर रही है और कंपनी छोटी भी है, ज़्यादा बड़ा भी नहीं, सेवेंटी थाउजेंड करोड़ की है, तो लंबे समय में प्रॉफिट तो देगा, लेकिन अभी थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन मोड में है और सभी, सभी स्टॉक कंसोलिडेशन मोड में कुछ कुछ चल रहे हैं। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हैं तो डीमेट अकाउंट अपना एंजल ब्रोकिंग में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं, ठीक है। देखिए आप केवल इतना ही कोशिश कीजिएगा कि अच्छे स्टॉक को अपने पोर्टफोलियो में ख़रीद के रखिए। जिस दिन चलना स्टार्ट करेंगे ना तो आपको मौका ही नहीं देंगे ख़रीदने का। आप I R C T C देख लीजिए, जब आठ सौ रुपये में था पहले, स्प्लिट होने के पहले जब आठ सौ रुपये में था तो किसी ने नहीं ख़रीदा। जब भागते भागते दो हज़ार रुपये में चला गया, दो हज़ार मैं आपको बता देता हूँ, दो हज़ार रुपये में से पाँच रुपये ही कम था, केवल पाँच रुपये ही कम था, दो हज़ार रुपये को टच करने ही वाला था। उसके बाद फिर वापस आ गया आठ सौ नौ सौ के बाजू में, तो फिर लोगों ने छोड़ दिया। जब उसके बाद फिर सात हज़ार पे गया ना तो फिर लोगों को फोकस में आया। तो इसीलिए बोलता हूँ आप केवल अच्छी चीज़ों को खरीद के रखने की कोशिश करो और बाकी टेंशन मत लीजिए।